विश्व शांति। इस समय प्रायः संसार के सभी देशों में अशांति देखे जाते हैं। संयोग से ही कहीं शांति का वातावरण देखने को मिलता है। किसी देश में आंतरिक व्यवस्था के कारण अशांति है तो कहीं शत्रु देश के द्वारा अशांति फैलाए जा रहे हैं, तो कहीं अनेक देशों में शीत युद्ध चल रहा है। इस प्रकार सारा संसार ही अशांति के वातावरण में जी रहे हैं। अशांति मानवता के विनाश का कारण है। इस समय विनाशकारी अस्त्रों का निर्माण विशाल बड़े पैमाने पे किए जा रहे हैं। उनसे मानवता के विनाश और भय लगा रहा है। अशांति के कारण निवारण के उपाय में ध्यानपूर्वक विचार किए जाने चाहिए। अशांति के कारणों का पता लगते हुए उनके समाधान की उपाय की जानी चाहिए। वास्तव में ईर्ष्या एवं असहनशीलता अशांति के मुख्य दो कारण हैं। एक देश दूसरे देश की उन्नति अथवा विकास देखकर जलन करता है और उस देश को हानि पहुंचाने का प्रयास करने लगता है। द्वेष ही असहनशीलता पैदा करता है। इन दोनों दोषों के कारण शत्रुता जन्म लेती है। स्वार्थ दुश्मनी बढ़ाती है। स्वार्थ से अंधा व्यक्ति अहंकारवश दूसरों के धार्मिक, सामाजिक और भाषाई एकता सहन नहीं कर पाता है। वे निजी विकास को ही उत्तम मानता है। इस निकृष्ट विचार के मुख्य प्रेरक राजनेता हैं। सामान्य लोग ही नहीं, विशिष्ट जन लोग भी बलपूर्वक प्रेरित किए जाते हैं। इसलिए स्वार्थी भावना को बलपूर्वक दूर करना चाहिए। यदि परोपकार के प्रति रुचि जग जाती है तब स्वतः सारे स्वार्थ मिट जाते हैं। यहाँ महापुरुष, विद्वान तथा चिंतकों का अभाव नहीं है। उनका कर्तव्य यह है कि वह हर व्यक्ति, हर समाज तथा हर देश में परोपकार की भावना को प्रचार करे। थोथा उपदेश काफी नहीं है, बल्कि वैसा आचरण भी बनना चाहिए, क्योंकि क्योंकि कहा गया है कि क्रिया के बिना ज्ञान बोझ रूप होता है। दो देशों के आपसी विवाद को खत्म करने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ आदि संस्थाएं हैं। यही समय समय पर संभावित विश्व युद्ध को दूर करती है। प्राचीन काल में भगवान बुद्ध ने कहा था, दुश्मनी से दुश्मनी को खत्म करना संभव नहीं है, मित्रता एवं दया से ही शत्रुता भाव को शांत करना संभव है। ऐसा सबका मानना है कि भारतीय नीतिज्ञों ने सच ही कहा है, यह मेरा है वह दूसरे का है। ऐसा नीच विचार वाले मानते हैं कि उदारचित्त वाले अर्थात महापुरुषों के लिए सारा संसार ही अपने परिवार जैसा है। दूसरे के कष्ट पहुंचाने से अपना ही नुकसान होता है और दूसरे के सहयोग से शांति मिलती है। आज भी किसी दूसरे देश के संकट में सहायता राशि भेजी जाती है। इससे विश्व शांति का आशा प्रकट होता है।